इंडियन टेस्टी रेसिपीज में आप सबका फिर एक बार स्वागत करती हूँ आज हम बनाने जा रहे है पोटेटो मिन्स पेटिस पोटेटो मिन्स पेटिस बनाने के लिए हमने 250 ग्राम मटन ले लिया है इसे हमने 1 प्याज 1 टीजपून अध्रक लेशन पेस्ट और 1 टीजपून हल्दी डालकर हमने उबाल लिया है इससे 3 सिटि ले लिया यह गल चुकाए बिल्कुल इसके अलावा हमने 1 टीजपून लाल मिर्च पॉडर लिया है आधा टी स्पुन हम ने गरब मसाला पॉडर ले लिया है, और आधा टी स्पुन हमने जीरा पॉडर लिया है, इस ayam टेबесपुन तेल डालकर हमने यह तीनों मसाले डालकर, बना लिया है, हमने पका लिया है, अच्छी तरह कें जाब लिया है, वरकाई बनाने मेरे प्टैटों का उसके लिए वाप लिए आपने चार आलू उबाल लिए है और उसे मैश कर लिया है एक टीस्पून हमने नमक लिया है छेसाथ हरी मिर्च्छ छेसाथ लहसून है जिसे हमने पीश लिया है और थोड़ा सा हराधनिया है इन सभी को मिला कर हम आलू में मिला कर बैटर तयार कर लेंगे यह हमने सभी को मिक्स करके बैटर तयार कर लिया है हम इसे बैटर को लेंगे हांतों की मदद से बनाएंगे गोल गोल को यह हमारा प्वें हैँ हमारा आलू कर sigui यह हमारा अंडया है एक अंडा है जिसे लेकी नमक अलू की हातों की मदद से चप्टी टिकिया बना ले इस तरह से इसे अच्छी तरह से गोल करके चप्टा कर ले अगर आपका बैटर थोड़ा पतला हो तो इसमें हम थोड़ा सब यوा बैट करम भी मिला सकते ताकि बैट से बया स्वud प्रवाइब प्रवाइब लेना है इस तरह से कीमे का बैटर भर लेंगे और इसका मूँ चारो तरफ से बन करके टीकिया बना लेंगे ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे पोटेटो मीन्स पेटिस रमजान में बहुत ही शौक से खाते हैं लोग इसे आप एक बर बना कर जरूर देखिए इसे पैक कर लें वरना ये खूल जाएंगा तेल में इसे अच्छी तरह से दबा लें ये पूरी ये पैटिस बनने के बाद हमने एक बना कर दिखा दी है अब हम इसे अंडे के गोल में पहले डूबोएंगे फिर इसे ब्रेट क्रम्स में डिप कर लेंगे अच्छी तरह से सब तरफ से ब्रेट लग जाना चाहिए आगे पिछे से साइट से इसे दबा कर हाथ से लगा लें । और यह बनने के बाद हम इसे 1 घंटे के लिए विरीजमे से, निए तलो रखों में से बने पेटिस बनाकर तैयार कर लिए। एक घंटे के लिए हमने इसे फ्रीज में रख दिया था अब हमने निकाल लिया है तेल हमारा गरम हो चुका है अब हम एक एक पेटिस इसमें डालेंगे तेल में और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लेंगे यह बहुत ही क्रिस्पी लगते खाने में इसका थोड़ी देर इसे कलर चेंज होने दीजिए फिर इसे पल्टा लेंगे थोड़ा सा कलर चेंज हो चुका है हम इसे पल्टा लेंगे दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे देखिए इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम इसे सर्विंग प् अगर आपको पसंद आई तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए